नमस्ते मैं आचारी चानक्य मैं आपको मैंने लिखी चानक्य निती के सोलवे अध्याय का एक बहुत महत्वकून श्लोक बताने वाला हूँ अगर आपने इसे समझ लिया, तो आप दुनिया में किसी भी इनसान को वश्मि कर सकते हैं यह कोई जादू नहीं है, ना ही कोई तरंत्र है, कोई भी इनसान इसे सिख सकता है और अपने जीवन में इसका उपयोग करके धन और आनंद प्राप्त कर सकता है मुल्तह चार प्रकार के व्यक्ति स्वभाव होते हैं लोभी, अहंकारी, मुर्ख और बुद्धिमा हर मनुष्य में ये चार स्वभाव कम या ज्यादा मात्रा में होते हैं जैसे कि एक व्यापारी में लोभ और बुद्धिमत्ता ज्यादा होती है कुछ में इनका प्रमान कम या अधिक हो सकता है, लेकिन ये स्वभाव आवश्य मौजूद होते हैं इसलिए हमें सबसे पहले एक व्यक्ति में कौन सा स्वभाव उस समय ज्यादा है वह पहचानना चाहिए जब आप किसी से बात करें तो अपना ध्यान उसके बात करने के तरीके और उसके हाव भाव पर दे इससे आपको उसके स्वभाव का अंदाजा आ जाएगा आप अगर ये रोज करते हैं तो केवल एक व्यक्ति को देख कर भी आप उसके स्वभाव का पता लगा सकते हैं जैसे ही हमें पता चले की इस समय इस व्यक्ति का कौन सा स्वभाव प्रभल है हम उसे वश में कर सकते हैं लोभी को धन देकर अभिमानी को हाथ जोड़ कर मूर्थ को उसकी इच्छा के अनुसार कारे करके और विद्वान को सच्ची बात बताकर वश में करने का प्रयत्न करना चाहिए जो भी व्यक्ति अपने स्वार्थ में इतना अंधा हो जाता है कि वहां धन प्राप्ती के बिना संतुष्ट नहीं होता उसे धन देकर वश्मे किया जा सकता है जिस व्यक्ति को अभिमान है अहंकार है उसे नमरता पूर्वक व्यवहार करके वश्मे किया जा सकता है मूर्ख व्यक्ति सदैव हटी होता है इसलिए उसकी इच्छा के अनुसार कार्य करके उसे अपने अनुकूल बनाया जा सकता है और विद्वान व्यक्ति को वश्मे करने का सबसे सही उपाय है कि उसे वास्तविक्ता से परिचित करवाया जाए